नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी को KHETI ki GYAN YouTube channel पर स्वागत है। मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में syngenta कंपनी के plesiva insecticide के बारे में बात करने वाले हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसके टेक्निकल से लेकर इसके कीमत तक पूरी डिटेल्स जानकारी देने वाला हूं। तो कृपया वीडियो को अंतिम तक देखें और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ऐसी कृषि संबंधित नई नई जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। तो पहले हम इसमें दिए गए टेक्निकल या फिर कंटेंट के बारे में जानते हैं। तो plesiva insecticide में हमको टेक्निकल देखने को मिलता है cyantraniliprole 7.3% और उसके साथ इसमें आपको DIAFENTHIURON 36.4% देखने को मिलता है। ये insecticide एक सस्पेंशन कंसंट्रेट के फॉर्म में आता है, मतलब एक गाढ़े लिक्विड के फॉर्म में आता है। plesiva insecticide हमारे फसल में कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक मतलब संपर्क और प्रणालीगत दोनों के रूप में कार्य करता है। और plesiva एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम insecticide है जो कि कई तरीके के अलग-अलग फसलों में कई तरीके के अलग-अलग कीटों को एक ही साथ में नियंत्रित कर पाता है। इसमें जो टेक्निकल दिया गया है cyantraniliprole 7.3%, यह एंथ्रालिक डायमाइड समूह का एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम नोवेल insecticide है। cyantraniliprole कीटों के सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अचल कर देता है, जिससे कीट पूरी तरह पैरालाइज्ड मतलब निष्क्रिय हो जाता है और हमारे फसल को आगे नुकसान नहीं पहुंचा पाता है और कुछ ही समय में वो जो कीट होता है वो मर जाता है। और इसमें जो दूसरा टेक्निकल दिया गया है DIAFENTHIURON 36.4%, यह एक नॉन सिस्टमिक insecticide है। इस insecticide उपयोग के बाद जो भी टारगेट कीट इसके संपर्क में आता है ये उन कीटों को तुरंत मार गिराता है। और DIAFENTHIURON कीटों को उनकी सभी अवस्था में बहुत ही प्रभावी नियंत्रण करता है, जैसे कि कीटों के छोटे अवस्था हो या फिर लार्वा का अवस्था हो या फिर बड़े अवस्था हो, सभी अवस्था में ये insecticide उनको मारता है। plesiva insecticide में हमको ट्रांसलेमिनार एक्शन भी देखने को मिलता है, जिसके कारण उपयोग के बाद पत्तों के नीचे लगे हुए कीटों को भी ये तुरंत मार गिराता है। plesiva insecticide में हमको आईपीएम मतलब इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट मतलब एकीकृत कीट प्रबंधन देखने को मिलता है। plesiva insecticide हमारे फसल में रस चूसक और चबाने वाले दोनों प्रकार के कीटों को एक ही साथ में बहुत ही प्रभावी नियंत्रण करता है, जिसके कारण क्या होता है कि किसानों का स्प्रे का संख्या घट जाता है। plesiva insecticide हमारे फसल में कीटों को लंबे समय तक नियंत्रित करके रखता है और फसल की ग्रोथ में भी बढ़ोतरी करता है। और एक ज़रूरी बात, अगर आप इस insecticide का अच्छा रिजल्ट पाना चाहते हैं तो आप इस insecticide को प्रति फसलों में ज़्यादा से ज़्यादा 3 बार इसका उपयोग करें, इससे आपका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके रेन फास्टनेस मतलब बरसातीपन के बारे में, तो plesiva insecticide में हमको कुल 2 घंटे का रेन फास्टनेस देखने को मिलता है। मतलब इस insecticide उपयोग के 2 घंटे के पश्चात अगर बारिश होती है तब भी हमको इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अब हम इसके टैंक मिक्स के बारे में बात करेंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप इसके साथ कुछ भी कॉम्बिनेशन करना चाहते हैं तो पहले आप कोई एक छोटे से जगह पर इसको लेकर किसी के साथ फिजिकल कंपेटिबिलिटी चेक कर ले, उसके बाद आप इसका कम्बिनेशन करें, क्योंकि ये एक नई पीढ़ी का कीटनाशक है। अब हम इसके फसल उपयोग के बारे में बात करेंगे। तो plesiva insecticide को हम कपास, मिर्च, बैगन, भिंडी, करेला, परवल के अलावा अन्य अन्य सभी प्रकार के सब्जी वर्गीय फसलों में हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। अब हम इसके कीटों के नियंत्रण के बारे में बात करेंगे। तो plesiva insecticide कपास के फसल में American bollworms, pink bollworms, white fly, aphid, jassid और थ्रिप्स को नियंत्रित करता है और उसके साथ अन्य अन्य सब्जी वर्गीय फसलों में leaf eating caterpillars, tobacco caterpillars, फल छेदक इल्ली, डायमंड बैक मोथ, सफ़ेद मक्खी, एफिड, जैसिड और थ्रिप्स को नियंत्रित करता है। अब हम इसके डोज के बारे में बात करेंगे। तो plesiva insecticide को हम 20 से 25 एम एल प्रति 20 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं और प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में 200 से 250 एम एल मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके रिजल्ट टाइम के बारे में तो plesiva insecticide का असर हमारे फसलों पर लगभग 20 दिन तक देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो plesiva insecticide का जो 250 एम एल का पैकिंग है वो आपको लगभग सत्रह सौ रुपये के अंदर मिल जाता है।